Hi friends, welcome to easy life with Sangeeta. आज मैं आपके साथ aloo papdi chaat recipe share करने जा रही हूँ। चाट खाना हर किसी को पसंद होता है, लेकिन अगर चाट घर पे बनाई जाए तो उसकी बात ही क्या, चाट का स्वाद दुगना हो जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। तो सबसे पहले हम papdi बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने बोल में एक कप मैदा डाली है और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ सूजी। तो मैं इसमें दो चम्मच सूजी डाल रही हूँ। सूजी डालने से जो papdi है ना बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनेंगी, क्रिस्पी बनेंगी। अब इसमें जा रहा है आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच मैंने इसमें डाला है अजवाइन। और साथ ही अब हम इसे खस्ता बनाने के लिए इसमें डाल रहे हैं घी। आप घी या तेल दोनों में से जो भी यूज़ करना चाहे वो कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ इसमें तीन चम्मच भर के घी ऐड कर रही हूँ। और अब घी को इसमें बहुत ही अच्छी तरीके से हमें मिक्स करना है। इन papdi को खस्ता बनाने के लिए इनमें मोयन डालना बहुत ही ज़रूरी है और मोयन के रूप में आप घी या तेल दोनों में से कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर घी अच्छे से मिक्स हो गया है, इसे बांध के देख लेते हैं। देखिए बंध रहा है आटा, तो इसका मतलब इसमें मोयन एकदम परफेक्ट है। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा-थोड़ा पानी और इसका डो लगाकर तैयार करेंगे। पानी एक साथ बिल्कुल नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और डो लगाएंगे। यहाँ पर ये जो हमें डो लगा के तैयार करना है ना, वो ज़्यादा सख्त नहीं लगाना और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं लगाना। जिस तरह का डो हम पूरी के लिए लगाते हैं ना, उससे हल्का सा सॉफ्ट डो हम लगा कर तैयार करेंगे, लेकिन चपाती और पराठे से थोड़ा सा टाइट होना चाहिए डो। डो को अच्छे तरीके से गूंद कर चिकना कर लीजिए ताकि इसे हम जब papdi बनाएं तो papdi बहुत ही बढ़िया बनके तैयार हो। तो देखिए अच्छे से मैंने इस मैदा को गूंद लिया है। तो बस ये तैयार हो चुका है डो। तो इसे अब हम रख देते हैं और इसे अब हम कवर कर देते हैं पंद्रह मिनट के लिए और पंद्रह मिनट बाद इसे हम papdi बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर अब पंद्रह मिनट हो चुके हैं और ये देखिए जो सूजी डाली थी वो भी अच्छे से फूल चुकी है, डो अच्छे से सेट हो चुका है। तो एक बार फिर से हल्का सा इसे हम गूंद लेंगे इस तरीके से, थोड़ा सा और चिकना कर लेंगे इसे। और अब इस आटे से हमें लोइयां तोड़ के तैयार करनी है। तो यहाँ पर जो हम papdi बनाएंगे ना, तो उनके लिए हम एक बड़ी सी लोई तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए नॉर्मली जो हम चपाती बनाते हैं ना, उससे मैंने थोड़ी बड़ी लोई तैयार करी है और इसे हम चकले पर रखकर बेल लेते हैं। इसे हमें बहुत पतला नहीं बेलना है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं बेलना है। और ध्यान रखिए कि सभी तरफ से एक जैसा बेलकर इसे तैयार कीजिए।
तो यहाँ पर ये देखिए अच्छे से मैंने इसे बेल लिया है और आप देख सकते हैं कि मैं बेलन को सभी तरफ घुमा रही हूँ ताकि इसे सभी तरफ से ये एक सी बेल के तैयार हो। ऐसा ना हो कि किनारे मोटे हो जाए, बीच पतला हो जाए। तो एक सा बेलिए। और अब ये मैंने एक ढक्कन लिया है और इससे मैं इसे कट कर रही हूँ। आप कोई कटोरी वगैरह ले सकते हैं, कोई ग्लास ले सकते हैं या इस तरीके का ही कोई ढक्कन ले सकते हैं। तो इस तरीके से इन्हें कट कर लीजिए। इससे क्या होगा कि सभी papdi एक ही साइज़ की बनके तैयार होंगी। और अब आपको एक फॉक लेना है और इस तरीके से इनके ऊपर होल बनाने हैं। इस तरह होल बनाने से क्या होगा कि जब हम इन्हें ऑयल में फ्राई करेंगे तो ये फूलेंगी नहीं और papdi बढ़िया सिक के तैयार होंगी। तो सारी जो हमने ये बेल के तैयार किए हैं ना papdi, इन पे होल कर लिए हैं। अब इन्हें पलट देते हैं और दूसरी साइड भी इनमें होल बना देते हैं। तो आप कोई भी नाइफ या फिर फॉक लेकर इस तरीके से होल इन पे बना दीजिए। अब यहाँ पर ये जो सारी papdi हैं, इन सब के ऊपर मैंने होल बना दिए हैं और इसी तरीके से हमें बाकी सारी papdi बेल कर और होल बनाकर तैयार कर लेनी है। तो इन्हें हम प्लेट में रख देते हैं और और papdi तैयार कर लेते हैं। तो सारी papdi को बेलने के बाद मैं इन्हें फ्राई कर रही हूँ। गैस पर ऑयल गर्म करने पहले ही रख दिया था। ऑयल हल्का गर्म है, गैस का फ्लेम लो है और मैंने इसमें ये papdi डाल दी हैं। ध्यान रखिए गैस का फ्लेम लो होना चाहिए और ऑयल हल्का गर्म होना चाहिए। अब इन papdi को धीरे धीरे सिकने दीजिए लो फ्लेम पर। धीरे धीरे ये देखिए ये papdi ऊपर आने लगी हैं ऑयल में, धीरे धीरे सिक रही हैं तो ऊपर आती जा रही हैं। और अब जब ये ऊपर आ जाएं इस तरीके से तो आप इन्हें अलट पलट कर अच्छे तरीके से चलाते हुए फ्राई कीजिए। Papdi धीरे धीरे फ्राई हो रही हैं और इनका कलर भी धीरे धीरे चेंज हो रहा है। अब जो papdi हैं उनका कलर वाइट से हल्का गोल्डन होने लगा है। अभी हम इन्हें इसी तरीके से थोड़ी देर और फ्राई करेंगे। इन papdi को लो फ्लेम पर जब हम फ्राई करते हैं तो आराम से आठ से दस मिनट इनको फ्राई करने में लग जाते हैं, लेकिन रिज़ल्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप लो फ्लेम पर ही फ्राई करें। अब ये देखिए जो papdi हैं उनका कलर बढ़िया गोल्डन हो चुका है। तो इस स्टेज पर आप क्या करें, गैस का फ्लेम लो से थोड़ा सा बढ़ा दें, लेकिन मीडियम से थोड़ा कम ही रखें। अब ये देखिए एकदम परफेक्ट फ्राई हो चुकी है papdi. इससे ज़्यादा फ्राई करने की हमें अब ज़रूरत है नहीं, क्योंकि कलर बढ़िया आ चुका है। तो बस इन्हें हम प्लेट में निकाल लेते हैं। इस तरीके से फ्राई करने से papdi एकदम खस्ता बनके तैयार होती हैं। तो बस इन्हें प्लेट में निकालने के बाद दूसरा बैच भी हम इसी तरीके से फ्राई करेंगे और इन papdi को अब ठंडा होने देंगे। जब papdi ठंडी हो जाएंगी तो इनकी हम chaat बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने ली है एक प्लेट और इसमें मैं ये papdi लगा रही हूँ।
papdi मैंने लगा ली हैं और अब हमें लेने हैं उबले हुए आलू। तो मैंने यहाँ पर दो आलू उबाल कर उनको छील कर ठंडा कर लिया है और इन्हें बारीक बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है। तो ये मैं papdi के ऊपर डाल रही हूँ। आलू papdi chaat का असली मज़ा papdi में आलू डालने पर ही आता है। आप चाहें तो इसमें प्याज टमाटर भी डाल सकते हैं, बट मुझे ये ऐसे ही पसंद है, प्याज टमाटर इसमें मुझे पसंद नहीं है तो मैं नहीं डाल रही हूँ। अगर आपको पसंद है तो आप डाल सकते हैं। अब ये मैंने तीन चार papdi ले ली हैं जिनको इस तरीके से हाथों से क्रश कर लिया है और ये हम इस तरह इनके ऊपर डाल देंगे आलू और papdi के ऊपर। इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आ जाएगा। और अब यहाँ पर हमें इसके ऊपर डालना है दही। तो मैंने ये दही लिया है, दही को अच्छे से फेंट लिया है और इसमें एक चम्मच मैंने शुगर पाउडर भी ऐड किया है। दही हल्का मीठा है तो इसके ऊपर दही डाल दें इस तरीके से। आप ताज़ा दही लीजिएगा, गाढ़ा दही होना चाहिए, दही में पानी ना ऐड करें। और अब ये ली है मैंने इमली की खट्टी मीठी चटनी, ये हमें इसके ऊपर डाल देनी है। अगर आपको इमली की खट्टी मीठी चटनी की रेसिपी देखनी है तो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। और ये ली है मैंने हरे धनिए की चटनी, तो ये भी हम इसके ऊपर डाल देते हैं। बहुत ही बढ़िया चटनी है, इसकी रेसिपी भी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। चटनी आप अपने स्वाद अनुसार डालिए, अगर कम चटनी पसंद है तो कम डालिए, ज़्यादा चटनी पसंद है तो ज़्यादा डालिए। अब ये मैंने दो चुटकी के करीब लाल मिर्च पाउडर लिया है, ये इसके ऊपर डाल रही हूँ। ज़्यादा मिर्च हम यूँ नहीं डालेंगे क्योंकि चटनी वगैरह में भी मिर्च है तो ज़्यादा डालने की ज़रूरत हमें है नहीं। थोड़ा सा लिया है काला नमक, इसे भी डाल देते हैं इसके ऊपर। और साथ ही हम डालेंगे थोड़ा सा भुना हुआ ज़ीरा पाउडर। इस तरह अगर थोड़े से मसाले चाट के ऊपर डाल दिए जाते हैं तो चाट का स्वाद दुगना हो जाता है। थोड़ा सा दही और ऐड कर देती हूँ इसके ऊपर। और ये देखिए दिखने में कितनी सुंदर लग रही है आलू papdi chaat और खाने में तो ये सुपर टेस्टी है। देखा ना हमने कितनी आसानी से एकदम ठेले वाली आलू papdi chaat घर पर बनाकर तैयार कर ली। तो आप भी अपने घर पर इसे ज़रूर बनाइए और एंजॉय कीजिए। रेसिपी पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।